हेलो फ्रेंड्स, जय श्री कृष्णा। मैं हूं उमर, आपका स्वागत है मेरी किचन में। आज मैं आपके लिए लेके आई हूं बटर गार्लिक नूडल की रेसिपी। दिखने में ये जितनी ज़्यादा सिंपल है, खाने में उतनी ही टेस्टी और मज़ेदार है। तो चलिए इस इंटरेस्टिंग सी रेसिपी को शुरू करते हैं। तो पहले यहाँ पे हमें नूडल्स को बॉईल करना है, जिसके लिए मैंने एक से डेढ़ लीटर पानी एक कढ़ाई में बॉईल होने के लिए रख दिया था। तो अब ये पानी बॉईल हो चुका है, तो अब हम इसमें मिला देंगे हमारे नूडल्स। यहाँ पे मैं स्पेगेटी पास्ता वाले नूडल ले रही हूँ, आप चाहें तो हक्का नूडल्स भी यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। वज़न में देखा जाए तो ये तीन सौ ग्राम है। अब हमें इसको बॉईल करना है, लेकिन उससे पहले हम क्या करेंगे, इस पानी में एक चम्मच ऑयल मिला देंगे और साथ ही इसमें एक चम्मच के जितना हम नमक मिला देंगे। इन नूडल्स को बॉईल होने में 10 से 12 मिनट लगते हैं, तो मीडियम टू हाई फ्लेम पे हमें इसे 10 से 12 मिनट तक पका लेना है, या जब तक ये नूडल्स अच्छे से सॉफ्ट नहीं हो जाते हैं तब तक हम इन्हें कुक कर लेंगे। ध्यान रखें, अगर आप ये वाले नूडल्स यूज़ कर रहे हैं तो आप इसको बीच में से तोड़ें नहीं, जैसे जैसे ये सॉफ्ट हो जाएंगे ये पानी में अपने आप ही मिक्स हो जाएंगे। इस तरह से देखिए, अब हमें क्या कर लेना है, ये सारे पानी में मिक्स हो गए हैं। अब इसे 10 से 12 मिनट तक के लिए हम इसको कुक कर लेंगे। तो यहाँ पे 10 से 12 मिनट हो गए हैं इसको पकाते हुए और आप देख सकते हैं नूडल बहुत अच्छे से गल चुके हैं। ये देखिए, मैं आपको एक नूडल तोड़ के भी दिखाती हूँ। इस तरह से एक नूडल हाथ में लेंगे और इसको इस तरह से स्ट्रेच करेंगे, देखेंगे। ये देखिए, ये बहुत अच्छे से टूट रहा है, इसका मतलब ये नूडल्स अच्छे से गल गए हैं। अब हम इनको छान लेंगे और छान के इसके ऊपर थोड़ा सा ठंडा पानी मिला देंगे, जिससे इसके ऊपर जो कैरी ओवर कुकिंग होती है ना वो वहीं पे स्टॉप हो जाएगी। अब एक कढ़ाई में एक टेबल स्पून के जितना तेल डाल देंगे और एक टेबल स्पून के जितना बटर डाल देंगे। और जब बटर और ऑयल दोनों अच्छे से गर्म हो जाएंगे, और यहाँ पे मैंने सात से आठ कलियाँ लहसुन की ली है, जिसको मैंने बारीक चॉप कर लिया है, ये डाल देंगे। और एक टीस्पून मैंने यहाँ पे चिली फ्लेक्स लिए हैं, ये भी डाल देंगे इसमें। अब एक मिनट के लिए हम दोनों चीज़ों को बटर में फ्राई कर लेंगे, चिली फ्लेक्स को और लहसुन की कलियों को। बहुत ज़्यादा नहीं भूनना है, बस हल्का सा ही भूनेंगे जब से कि लहसुन का कच्चापन नहीं निकल जाता है। अब हम इसमें ऐड कर देंगे दो टेबल स्पून के जितना पानी, जिससे ही जो हमारा मसाला है वो जलेगा नहीं। अब हम इसमें ऐड कर देंगे जो नूडल्स हमने बॉईल करके रखे थे, ये देखिए कितने अच्छे से मैंने इसको छान लिया था और उसके ऊपर थोड़ा सा ठंडा पानी से इसको वॉश कर लिया था। अब हम इसको इस अच्छे से मिक्स कर देंगे। ये जो बटर का मिक्स हमने बनाया है, चिल्ली और बटर का जो हमने मिक्स बनाया है, इसमें अच्छे से इसको टॉस कर लेंगे। ये देखिए इस तरह से बटर जो है ना वो पूरे नूडल्स में अच्छे से कोट हो जाना चाहिए। इस तरह से आप दो फोक लेके अच्छे से मिक्स कर लें। एक बार जब नूडल्स बटर में अच्छे से कोट हो जाएं उसके बाद हम इसको फ्राई कर लेंगे। कुछ एक से दो मिनट के लिए फ्लेम को मीडियम टू हाई रखेंगे। इस तरह से ये देखिए, मीडियम टू हाई फ्लेम पे हमें नूडल्स को एक बार थोड़ा सा फ्राई कर लेना है, जिससे कि जो उबला हुआपन होता है ना नूडल्स का वो नहीं रहेगा और नूडल्स अच्छे से बटर में फ्राई हो जाएंगे। इसके बाद हम फ्लेम को लो कर देंगे और इसमें नमक ऐड कर देंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग। साथ ही थोड़ा सा इसमें ब्लैक पेपर पाउडर मिला देंगे, एक चम्मच मिक्स हर्ब्स मिला देंगे, या फिर आप पिज़्ज़ा सीजनिंग भी इसमें ऐड कर सकते हैं।
अच्छे से मिक्स कर दें। अगर आप स्पाइसी थोड़ा सा ज़्यादा खाते हैं तो आप इस समय पे थोड़े से चिली फ्लेक्स और ऐड कर सकते हैं। और बस एक और मिनट हम इसको इसी तरह से फ्राई करेंगे और ये लीजिए, ये हमारे बटर गार्लिक नूडल बनके रेडी हो गए हैं। फ्लेम को कर देंगे स्विच ऑफ और इसको कर देंगे गर्मा गर्म सर्व। तो आप भी एक बार इस बटर गार्लिक नूडल की रेसिपी को अपने घर में ज़रूर ट्राई करें। ट्राई करने के बाद आपको रेसिपी कैसी लगी प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में लिख के ज़रूर बताएँ। Thank you.